Hello everyone, this is Sakshi. I welcome you all on the special English classes for PS, PCL, LDC and Stenotypist. आज दे lecture दे विच अपा कुछ ऐसे words डिसकस करांगे, basically ऐसे root words डिसकस करांगे, जिदी help दे नाल, थो नों होर words याद हो जनगे, जेड़े ओ words हैं, ओ इकता थो डे synonyms, antonyms दे विच काम मानगे, ते नाल ही one word substitution दे विच काम मानगे, okay? जेड़े भी आज अपा words पढ़न जा रहे हैं, ओ basically types of personalities डेना related हैं, अप अपने आसपास देगने, अपनों बहुत ही तरह दे लोग मिल देने, कई ऐसे लोग उन्दे हैं, जेड़े अपने बारे सोच दे हैं, कई ऐसे उन्दे हैं, जेड़े दुज्या बारे सोच दे हैं, क अपा कुछ ऐसे ही लोग का बारे पढ़ांगे, यह बहुत ही जादा important वीडियो है, यहनों जरूर देखियो, ते अच्छे तरीके नाल समझेओ, यह थोड़े बहुत काम आओगी, okay, so ओ सब स्टूडेंट्स जिना ने चानल हो सब्सक्राइब ने किता, सब्सक्राइब करो ते बल आइकन हो क्लिक करो, so start कर दे है, सब तो पहला अपने कुल वर्ड है, मिजन, okay, हुन देखो जड़ा मिजन रूट वर्ड है, एदा मतलब क्यों दे है, to hate, किसे तो घ्रीना करना, सब तो पहला जड़ा वर्ड है, मिस एंथ्रोप, okay, मिस एंथ्रोप जड़ा वर्ड ह सब तो पहला वर्ड है, मिजन, and the second root one is, एंथ्रोपोस, okay, हुन देखो, जड़ा वर्ड मिजन है, ओधा मतलब क्यों हो गया, hate, ते एंथ्रोपोस दा मतलब क्यों हो गया, mankind, so अपा अल्टिमेटली बोल साख देना, कि मिस एंथ्रोप केडा बंदा हों दे है, ऐसा परसन एंथ्रोपोस देनाल, अपने को दो होर वर्ड इंटर रिलेटिड है, ओ हैगा, फिलैंथ्रोपोस दे बारे आपा किते शायद पहला भी पाड़ चुक है, अगर तो याद होवे, जो तो PSPCL दे टाइप ऑफ स्टडीज बारे डिसकस किता सी, ओ दे विच एंथ्रोपोलोज बारे पाप पड़यासी, ओके, ते बहुत ही जादा इंपोर्टेंट टर्म है, अंधिर अंधिर अंधिया, डिफरेंट इग्जाम से विच, सब तो पहला होना आपा फिलैंथ्रोपिस बारे पाड़ दें, फिलैंथ्रोपिस जड़ा वर्ड है, वो दो रूट वर्ड नाल म मैनकाइंड, सो जड़ा फिलैंथ्रोपिस्ट हो, एक ऐसा परसोन होया ना, जड़ा कि लव कारदा है मैनकाइंड नू मतलब, ओ मिस अंथ्रोप दा क्यो है, ओपोजिट होया, ओके, नेक्स्ट टर्म अपने को लैं एंथ्रोपोलोजी, एंथ्रोपोलोजी दो रूट स्टड़ी करना मैनकाइंड बारे, ओके, सो एंथ्रोपोलोजी मीन्स, स्टड़ी ओफ देवल्पमेंट ऑफ हुमन रेस, यह स्टड़ी ओफ मैनकाइंड, ओके, आई थिंक थोन्वा तिन्नो वर्ड्स याद होगे होंगे, हुन नेक्स्ट आपा वर्ड डिसकस कार देहू है अगर आपा मीजोगाइनिस्ट दिगाल करिये, मीजोगाइनिस्ट दो रूट वर्ड्स नाल मिलके बने ओए है, पेला इस मीजन और इस बसेकेंड वन इस गाइनी ओके, बेसिकली गाइनी जेड़ा हो गाइनी तो बने ओए है, हुन देखो जेड़ा गाइनी है, एदा अगर तो हेट, सो जेड़ा मीजोगाइनिस्ट हुन दा है, ओ ऐसा परसन हुन दा है, जेड़ा की हेट कारद है विमन तो, बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब याद्रिंधिन दी याद्राओं रखना है का। या सपस्प्राइं आपा नाजाए त रादा मिंग्रोड इनट्राव आ गांता है Is tava Guyan गाइनेकोलोजिस्ट कौन हो गया कोई ऐसा परसन जेड़ा की विमेन देना डिलेटिड है, तो अगर आप गाइनेकोलोजिस्ट पर देखे तक ही हो या, कोई ऐसा मैडिकल स्पेशलिस्ट जेड़ा की फीमेल दे डिसॉडर नू ट्रीट कर दे, ओके, सो गाइनेकोलोजिस्ट इस अ मैडिकल स्पेशलिस्ट फीमेल डिसॉडर, ओके, हो नेक्स वर्ड इसकस कर दे है, वो हैगा मीजोगैमिस्ट, मीजोगैमिस्ट जेड़ा वर्ड है, वो बेसिकली दो रूट वर्ड नाल मिलके बने होया है, सब तो पहला अपने कोल डूट वर्ड है मीजर, एंड दे सेकंड डूट वर्ड इस गैमस, ओके, हुन जेड़ा वर्ड गैमस है, ए डूट वर्ड कादेली यूज किता है, अधा मतलब क्यों है, एधा मतलब हुन है, मैरिज, मिजर मीन्स हेट, मिजोगैमिस्ट कोई ऐसा परसोन होया है, जेड़ा हेट कारदा है मैरिज तो, मिजोगैमिस्ट बारे की बोलांगे, अब परसोन हूँ हेट्स मैरिज, हुन देखो, जेड़ा वर्ड गैमस है, वह बहुत ही जादा इंपोर्टेंट वर्ड है, तो इदे नाल मिल दे जुल्दे कुछ होर वर्ड भी आपा डिसकस कारदें, सब तो पहला वर्ड अपने को ला है, मोनो गैमी, औके, हुन जेड़ा मोनो गैमी वर्ड वर्ड है, वह बैसेकली दो rootiffer नाल बने ओया है, पहला है मोनो अण सेकंड इस deficंद गैमस, अगर अपपा मो दिखाल करिए, जेड़ा मोनो वर्ड है, अगे था मतलब क्यों 한दaaa, वन, तिएगमस ये सादिकाल मतलब मेरेज, So, monogamy दा मतलब क्यों हो गया? One marriage. So, monogamy दा मतलब क्यों हो गया? एक शाद्धी करना. Okay, second अपने कोल word है, bygamy. Okay, हुन देखो, जिड़ा bygamy word है, वो basically दो root words नल बने हो गया है, by थे gammas. by दा मतलब क्यों हो गया? Two. Okay, by, by दा मतलब क्यों हो गया? Two. So, bygamy मतलब दो marriage करना. और तो बाद, next word है, polygamy. Polygamy जिड़ा word है, वो दो root words नल बने हो गया है, poly plus gammas. Okay, so poly मतलब क्यों हो गया है? Many. So, polygamy मतलब बहुत सारियां शादियां करना. Okay, so हुना पर poly नल रिलेटिड, दो होर वर्ड्स पाड़ दे हैं. सब तो पहला अपने कुल वर्ड है, polygyny, ते second word is polyandry. Okay, हुन जिड़ा polygyny है, वो दो root words नल बने है, I think तो नूने दा मतलब समझ आ गया हो, because आप poly दा मतलब ही पाड़ लिया, ते गाइनी दा मतलब ही पाड़ लिया, poly मतलब की है, many, ते गाइनी मतलब women, so, यह दा मतलब क्यों है, कि कोई आप ऐसे परसंदिगाल का रहे हैं, जिदि यह बहुत सारी हैं, wives है, okay, वो तो बाद, next word है polyandry, जिड़ा polyandry है, वो basically poly, ते androze, root words नल बने होई है, जिड़ा androze word है, वो basically यह दा मतलब हुनद है, male, okay, जि में गाइनी दा मतलब women हुनद है, वो में एंड्रोज दा मतलब क्यों है, male, जिड़ी term polyandry है, वो कि से ऐसी female दे ले use किती हैं जिदे बहुत सारे husband zone, हुन तुसरी सोचोंगे भी यह कित्ते हुनदा होगा, ठीक है, वेस्टरन कंट्रीज हैं जेड़ी हैं, या फिर तिबबत दे विच, ए चीज़ इंप्लीमेंट कित्ते हैं दिया होथे, okay, so I hope थोने 5 दे 5 words दे भी meaning समझ आगे होंगे, so, हुन next root word discuss कारदे हैं, सब तो पहला आपने को root word है, dexter, okay, जेड़ा word dexter है, अगर आप एदा latin language दे विच meaning देखे, ता latin दे विच एदा मतलब हुनद है right hand, okay, तो अगर आप आप इंग्लिश language एदा मतलब देखे, dexter दा, ता English मतलब हुनद है इदा skillful, Nipun, okay, so, dexter now related, हुन आप दो words discuss कारदे हैं, सब तो पहला dexterous है, and second one is ambidextrous, देखो, जेड़ा word dexterous है, वो basically दो root words दे नाल बने हुए है, सब तो पहला आपने को लिए dexter, तो second जेड़ा है, वो basically अपने को लिए suffix है, suffix था मतलब आपा नो किसे word दे पिछे लगाने है, okay, OUS, so, जेड़ा अपना OUS है, वो उत्थे आपा यूस कारदे हैं, जोदो आपा किसे adjective दिगाल कारे हैं, मतलब quality दास रहे हैं, या disquality, So, dextrous कौन होगा, O person जेड़ा की बहुत जादा skillful होगे, okay, dextrous is a person who is skillful, किसे निपून परसन नो dextrous बोल दे हैं, ओ तो बाद, next term है MB dextrous, हुन MB dextrous basically three words नल बने होए है, सब तो पहला MB, then second one is dexter, and the third one is OUS, okay, so OUS means आपा किसे quality या disquality दिगाल कारे हैं, यह थे word जेड़ा MB है, MB ता मतलब क्यों दे है, both, okay, dextrous मतलब की है, कि right hand, या फिर skillful, मतलब MB dextrous जेड़ा word है, किसे ऐसे परसन दे ले यूज़ किता हैं, जेड़ा कि अपने दोनो हथा नो equally skill देनाल यूज़ कर सके, okay, मतलब उन अपा देख दे हैं, कि कई लोग हैं, जेड़े, उनना दा left hand वधिया तरिके नाल काम कर दा हूंद है, कई आदा right hand कर दा हूंद है, MB dextrous ऐसे परसन दे ले यूज़ किता हैं दा word, जेड़ा कि right दे left दोनों हैंड नो बहुत ही वधिया टांग देनाल यूज़ करे, okay, मतलब उन अपने कुल root word है, droid, droid दा मतलब भी basically right hand ही हूंद है, ठीक है, ते ये तो अपना word बने हूए है, android, android जेड़ा word है वो किसी ऐसे परसंदे ले यूज़ किता हैं दा है, जेड़ा की बहुत जादा skillful होई, ते android वर्ड नो याद करन दा एक बहुत ही वधिया टांग है, android तो तुसी याद कर साग दे हूं, android हूंद है न अपने फोन दे विच, तो android तो याद कर साग दे हूं, क्योंकि वो भी बहुत जादा skillful अपने फोन दे जड़ी पूरी functioning है, वो सारी android दे उपर ही डिपेंड कर दे हूंद है, तो तो तुसी android वर्ड नो भी याद कर साग दे हूं, नेक्स्ट वर्ड इस गौष, याद गौष बोलने वैसे एदा जड़ा लेटिन दे विच मतलब है वो हूंद है लेफ्ट हैंड जि में डेक्स्टर दा राइट हैंड सी एदा मतलब क्यों गया है लेफ्ट हैंड ठीक है हूं जड़ा डेक्स्टर सी वो बिल्कुल दा हमिया, तो देक्स्टर दा ऑपोजिट है गौष बने वहेह है तो जड़ा गौष गौष्यर विशिक वर्ड खने ओंड औल सी वर्ड पने ओवर्डय विशिकर याद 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 रखोंगे वहागा श्निस्टर सी कर दन का स्निस्टर्ड है इना मतलब है लेफ्ट हैंड ठीक है एन्हों भी तुसी गौशनाल इंटरिलेट कार साग दे हूँ, स्निस्टर बेसिकली किसी ऐसे परसंदे ले यूज किता हैं दे है, जड़ा कि बहुत जादा डेंजरस हो वी, ठीक है, जड़ा अंस्किलफुल था है, बट नालो हो डेंजरस वी है, ओधेले ही वर्ड सिनिस्टर यूज किता हैं दे हैं, ओके, सो वर्ड है एस्केटिस, ओके, एदा मतलब बेसिकली क्यों दे हैं, मौंक या हर्मिट, जिन्हों आपा हिंदीच सन्यासी बोल दे हैं, कोई ऐसा बंदा, जड़ा की पूरी दुनियादारी तो दूर अन्द है, अपना, ठीक है, उन्हों बोल दे हैं, मौंक या हर्मिट या सन्यासी, ठीक है, सो एदे नाल तुसी दो वर्ड याद रखने हैं, एस्केटिक त्या एस्केटिसम, एस्केटिक किनु बोल दे हैं, जड़ा की हर्मिट होवे, सन्यासी होवे, कोई परसन, ठीक है, जिने, जड़िया भी फैसिलिटीज आपनो मिल दे होना, सारा नो त्याग के रख्या होवे, जंगलांच जाके रहरे होवे, कोई ऐसा परसन, ओके, ओतो बाद, एस्केटिक बंदा, जड़ी प्रैक्टिस नो फॉलो कारदा है, उन्हों पर की बोल दे हैं, एस्केटिजम, ओके, सो एस्केटिजम मीन्स, प्रैक्टिस ओफ बिंग एस्केटिक, सो आज दी वीडियो दे विच अपा काफी वर्ड्स डिसकस किते, इस तरीके दी एक वीडियो अल्रेडी डिसकस हो चुकी है, चैनल दे उपर अप्लोड किती होई है, ओ बेसिकली हिंदिज सी, तो दे विच काफी सारे स्टुदेंट्स नू प्रॉब्लम आरी सी, इसलिए ए वीडियो मैं हुन तो पंजाबी दे विच अप्लोड करया करूंगी, ओ स्टुडेंट्स चिन्ना ने पार्ट वन नहीं देख्या, ओ जरूर देखो, ओ दे विच भी बहुत जादा इंपोर्टेंट टर्म्स डिसकस कितियां गया ने, ओके हुन तो जड़ी वीडियो जान गया हो सारी हां पंजाबी दे विच आन गया, जड़ी फस्ट पार्ट दी वीडियो हो हिंदी दे विच है, ओके, तो आज ते लही एन नहीं, मिल दे नेक्स वीडियो दे विच, थैंक्यू सो मच.